Hello dosto, Coinswitch kuber ने बैंक डिटेल्स यहां पर बदल दी। पहले आईडीबीआई बैंक था, अब कोटक महिंद्रा बैंक हो गया। तो हमने तो पहले ही वाले में डिपॉजिट कर दिया, हमने ऐप को खोला ही नहीं, अपने बैंक की ऐप में जाके बेनिफिशियरी ऐड कर रखा था, डायरेक्ट अमाउंट डाल के और डिपॉजिट कर दिया। तो अब क्या होगा, पैसा कहां जाएगा, क्या होगा क्या नहीं होगा, उसी का सवाल का जवाब ढूंढने के लिए मैं पुराने ही वाले बैंक अकाउंट में, मैंने भी आपकी ही तरह बेनिफिशियरी ऐड कर रखा है, मैं उसके अंदर डिपॉजिट करूंगा और देखूंगा कि क्या Coinswitch kuber के अंदर मेरा डिपॉजिट सक्सेसफुली हो पाता है या नहीं। तो आओ देखते हैं पुराने बैंक अकाउंट में डिपॉजिट करके, जैसा कि हो सकता है आपने भी करा हो। तो यहां पर डिटेल्स हो चुकी थी चेंज, लेकिन हमने इस ऐप को खोला ही नहीं। हमने क्या करा, इसको खोला ही नहीं और अपने बैंक की ऐप को डायरेक्ट खोला और वहां पर जाके ट्रांसफर मनी पे क्लिक कर दिया, ठीक है। और उसके बाद सेंड मनी पे क्लिक करके बेनिफिशियरी हमने ऐड कर लिया था, जो को हमारा Coinswitch kuber है उसे बेनिफिशियरी ऐड कर रखा था। तो यहाँ पर बेनिफिशियरी पे क्लिक करके और ये देखो हमने क्लिक कर दिया सिंपली, और वही वाला बैंक अकाउंट है वी के बी आर, ये वही वाला बैंक अकाउंट है IDBI saving bank account Coinswitch Kuber, ठीक है। यहाँ पर अमाउंट डाला सौ रुपये और नेक्स्ट कर दिया, डायरेक्ट रिमार्क में कुछ डालना ही नहीं होता, कंटिन्यू कर दिया और आईएमपीएस से ट्रांसफर कर दिया, पुराने ही बैंक अकाउंट में डिपॉजिट कर दिया, कंफर्म। और यहाँ पर अपना एम पिन डालना होता है, जो कि आपको ही पता होगा, मैं भी डाल दे रहा हूँ, फिर देखते हैं। तो अपना एम पिन डालने के बाद लोडिंग हुई, लोडिंग हुई, लोडिंग हुई और पेमेंट सक्सेसफुल होके आ गई, ठीक है। अब पेमेंट तो सक्सेसफुल हो गई, लेकिन यहाँ पर तो बैंक डिटेल्स जो हैं बदल दी गई हैं और पैसे भी कट गए। ये देखो पैसे कट चुके हैं सौ रुपये मेरे बैंक अकाउंट से और पेमेंट जा चुकी है, तो पैसे गए कहाँ? तो आप यहां पर देख सकते हो मैंने डिपॉजिट करा है, पेमेंट सक्सेसफुल लिख के आ गई उसी बैंक अकाउंट में आईडीबीआई बैंक और वही सब कुछ है, ठीक है। मैंने उसमें पेमेंट करी थी तीन बज के सात मिनट पे। पुराने वाले Coinswitch kuber के जो अकाउंट है ना, जो पुराना अकाउंट डिटेल्स हमें Coinswitch kuber ने दे रखी थी, उसमें हमने डिपॉजिट करा था। ये तो नई है, ये कोटक वगैरह ये जो लिखा हुआ है, ये कोटक वगैरह ये तो नई बैंक डिटेल्स हैं, हमने पुराने वाले में करी थी आईडीबीआई बैंक वाले में, ठीक है। आप देख सकते हो तारीख भी वही है, पच्चीस जनवरी तीन बज के सात मिनट, और डिपॉजिट सक्सेसफुल होने का मैसेज मुझे ये देखो आ चुका है यहाँ पर। तीन बज के नौ मिनट हो रहे हैं कि नहीं, दो मिनट, ठीक है, तीन बज के सात मिनट और यहाँ पर तीन बज के दो मिनट हो रहे हैं, दो मिनट का मुझे टाइम लगा। Deposit of hundred rupees has been received in your Coinswitch Kuber account, ठीक है। आपको यहाँ पे ये देखने को मिल चुका है, सौ रुपये मेरे आ भी चुके हैं। ये देखो मैं आपको रिटर्न होम पे जाके दिखाता हूँ एक बार। दो सौ रुपये बैलेंस हो गया, सौ रुपये था। अभी यहाँ पे पोर्टफोलियो में हो सकता है अपडेट ना हुआ हो, मैं फिर भी एक बार लोडिंग करके देख लेता हूँ। यहाँ पे अभी तक ये चीज़ अपडेट नहीं हुई है, ये सोलह जनवरी ही लिख के आ रहा है, लेकिन आपको मैंने मैसेज दिखाया, इसको अपडेट होने में थोड़ा सा टाइम लगता है, उसका भी मैं स्क्रीनशॉट आपको दिखा दूंगा अपडेट होते के साथ ही।
लेकिन यहाँ पर डिपॉजिट सक्सेसफुली काम कर रहा है और पुराने अकाउंट में अगर आपसे गलती से डिपॉजिट हो गया तो आपका डिपॉजिट सक्सेसफुल हो जाएगा। कोई घबराने की, टेंशन लेने की बात नहीं है। दो मिनट से भी कम का टाइम लगा मुझे डिपॉजिट करने में, कोई तकलीफ वाली बात नहीं है, चिंता करने की कोई बात नहीं है। तो आपने देख ही लिया, घबराने की कोई जरूरत बिल्कुल भी हमें नहीं है। अगर आपसे गलती से Coinswitch kuber का जो पुराना वाला अकाउंट डिटेल्स उन्होंने दे रखी थी ना, उसमें अगर डिपॉजिट हो गया आपसे गलती से, तो आपको कोई घबराने की जरूरत नहीं है। दो मिनट से भी कम का टाइम लगा डिपॉजिट सक्सेसफुल होने में पुराने ही बैंक अकाउंट के अंदर। आपने देख लिया, तीन बज के सात मिनट पर डिपॉजिट करा, तीन बज के नौ मिनट से पहले पहले मेरे पास मैसेज आ गया, दो मिनट से पहले पहले कि आपका डिपॉजिट सक्सेसफुली हो रहा है। तो पुराने वाले बैंक अकाउंट में भी डिपॉजिट हो रहे हैं, नए वाले में तो हो ही रहे हैं, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी जानने को मिला तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अपना ध्यान रखिए, मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में।